आज के वीडियो में जिस नॉवेल को मैं एक्सप्लेन करने जा रही हूँ वो है agatha Christie द्वारा लिखित a murder is announced. तो शुरू करते हैं इस कहानी की summary हिंदी में, मेरी यानी गरिमा की आवाज़ में। कहानी की शुरुआत बड़े ही विचित्र ढंग से होती है, जब एक न्यूज़पेपर के पर्सनल कॉलम में कत्ल होने का इनविटेशन मिलता है। बाकायदा कत्ल होने का समय, तारीख और जगह भी बताई जाती है। डेट थी 29 अक्टूबर, दिन था फ्राइडे। शाम के ठीक साढ़े छः बजे लिटिल पैडॉक्स नामक एक घर में सभी को इनविटेशन मिलता है कि वहाँ पर एक कत्ल होने जा रहा है। लिटिल पैडॉक्स में रहने वाले जो लोग थे उनको तक ये नहीं पता था कि ये खबर किसने छपवाई। लिटिल पैडॉक्स एक पुराने ज़माने का बना मध्यवर्गीय घर है जिसमें रहती हैं मिस ब्लैकलॉक, जो लगभग साठ वर्ष की महिला हैं और हमेशा अपने गले में नकली मोतियों का एक चिपका हुआ हार, जिसे चोकर कहते हैं, वो पहने रहती हैं। वो अविवाहित हैं। उनका पूरा नाम है मिस लेटिसिया ब्लैकलॉक। उनके साथ ही रहती है उनकी बचपन की सहेली डोरा, जो थोड़ी बेवकूफ़ है, उसे ठीक से पता नहीं कि किस समय क्या बोलना चाहिए। साथ ही मिस ब्लैकलॉक ने मिट्सी नाम की एक महिला को काम पे रखा हुआ है, जो विश्व युद्ध में जर्मन्स के हाथों मरने से बच गई थी, जबकि उसका पूरा परिवार मर चुका है। वह मरने से बहुत डरती है और उसे हमेशा यही लगता है कि नाजीज जो हैं अभी भी उसका पीछा कर रहे हैं, उसे मार डालेंगे। साथ ही रहते हैं दो यंग भाई बहन, पैट्रिक और जूलिया, जो पेइंग गेस्ट के रूप में अपनी आंट मिस ब्लैकलॉक के पास रहते हैं और अपनी पढ़ाई पूरी कर रहे हैं। एक और कर्मचारी है फिलिपिया नाम की, जो एक लड़की है जो कम उम्र में ही विधवा हो गई थी और वह गार्डनिंग करके कुछ पैसे कमाती है और अपने आठ वर्षीय जो उसका बेटा है उसका पालन पोषण करती है। ये जो मिस ब्लैकलॉक है, मिस लेटिसिया ब्लैकलॉक, उन्हें लोग प्यार से लेटी कह के पुकारते हैं, पर ना जाने क्यों डोरा कभी-कभी उन्हें गलती से लौटे पुकार देती है। जब भी डोरा उन्हें लौटे पुकारती है तो मिस ब्लैकलॉक बहुत चिढ़ जाती हैं और उसे कहती हैं, no Dora, don't do it. खैर, इस मर्डर के अनाउंसमेंट को पढ़ के सभी परेशान हैं। मिस ब्लैकलॉक बहुत ज़्यादा व्यवहारिक नहीं है, वो अपने पड़ोसियों से ज़्यादा मिलती जुलती भी नहीं है, पर उनको लगता है कि अगर ऐसा इनविटेशन छप गया है, उन्हें शक है पैट्रिक पे, अपने कज़न पे, कि शायद उसने ऐसी कोई बदमाशी की है, तो वो कहती हैं कि चलो मज़ा आएगा, कुछ एक्साइटिंग देखने को मिलेगा। और शाम की पार्टी के लिए सब लोग खाना पीना अरेंज करते हैं, घर को फूलों से सजाया जाता है।
उधर गांव में जो उनके पड़ोसी ये खबर पढ़ रहे हैं, उन्हें लग रहा है कि ये कोई दिलचस्प गेम होने वाला है जिसमें कोई मरने का अभिनय करेगा और बाकी सारे उसे ढूंढेंगे। पड़ोसी में एक परिवार है जिसमें रिटायर्ड कर्नल हैं जो पहले इंडिया में काम करते थे और उनसे काफ़ी कम उम्र की, उनसे तीस साल छोटी उनकी एक यंग बहुत खूबसूरत सी बीबी है। एक परिवार है दूसरा जिसमें है मिस स्वीटनहम जो काफ़ी डोमिनेटिंग है और उनका बेटा है एडमंड। इनका तीसरे पड़ोसी हैं मिस हिंचक्लिफ और मिस मर्गेट्रॉयड। ये दोनों एक साथ रहती हैं और पीछे पिछवाड़े में मुर्गी पालने का काम करती हैं। ये सभी लिटिल पैडॉक्स में शाम के छः बजे तक उस एक्साइटिंग पार्टी में पहुंच जाते हैं। अभी ठंड कम है, लेकिन ना जाने क्यों मिस ब्लैकलॉक ने सेंट्रल हीटिंग ऑन कर रखी है और सभी इस बात को टोकते हैं। लिटिल पैडॉक्स का जो ड्राइंग रूम है वह काफ़ी पहले छोटा हुआ करता था। दो कमरे आपस में जुड़े हुए थे, तो मिस ब्लैकलॉक ने आपस की जो कमरे थे उन्हें तोड़कर एक बड़ा हॉल बना दिया। लेकिन अब मुश्किल ये आई कि बाहर जाने के लिए दो दरवाजे हो गए, क्योंकि पहले दोनों कमरों में अलग अलग दरवाजे थे, इसीलिए एक दरवाजे को बंद रखा जाता है, उसके आगे टेबल लगाई जाती है जिससे कि घर की सेफ्टी बनी रहे। पर उस दिन शाम को आश्चर्यजनक रूप से वो जो टेबल था जो उस दरवाजे के आगे लगाया जाता था जिसे कोई खोल ना सके, वो हटा दी गई थी। सभी थ्रिल्ड हैं शाम के साढ़े छः बजे की पार्टी के, और जैसे ही घड़ी में साढ़े छः बजते हैं, एक घंटा बजता है, सभी घड़ी की तरफ देखने लगते हैं और तभी घर की बत्ती चली जाती है और ड्राइंग रूम का दरवाज़ा खुलता है। हर तरफ अंधेरा है। एक आदमी अंदर आता है, उसके एक हाथ में बड़ा सा टॉर्च है। वह सबसे कहता है, अपने हाथ ऊपर कर लो। सबको लगता है अब खेल शुरू हो गया, अब तो बहुत मज़ा आएगा। लेकिन तभी दो बार गोली चलने की आवाज़ आती है और हर तरफ चीख पुकार मच जाती है। सब घबराने लगते हैं, किसी को अब यह खेल अच्छा नहीं लग रहा। किसी के गिरने की आवाज़ भी आती है और धड़ाम से दरवाज़ा बंद होने की भी आवाज़ आती है। थोड़ी देर बाद कैंडल जलाई जाती है तो लोग देखते हैं कि ज़मीन पर एक आदमी गिरा हुआ है और दूसरी तरफ जो मिस ब्लैकलॉक है, इनके कान से बहुत तेज़ी से खून बह के उनके जो पूरे कपड़े हैं वो खून से सन चुके हैं। मिस ब्लैकलॉक कहती हैं कि परेशान होने की ज़रूरत नहीं, गोली उनके कान को छूती हुई निकल गई है, लेकिन शायद वहाँ पर कोई अनहोनी हो चुकी है। जब लाइट आती है सब लोग देखते हैं कि ज़मीन पर एक आदमी गिरा हुआ है जिसने अपने चेहरे पे मास्क पहना है, हाथ पे ग्लव्स पहने हुए हैं, उसी के बगल में एक बंदूक गिरी हुई है और टॉर्च पड़ी है। डोरा उस आदमी को पहचान जाती है। उस लड़के का नाम रूडी शर्ट्स था और वो पास के ही एक रेस्टोरेंट में रिसेप्शनिस्ट का काम करता था।
डोरा बार बार चीख के कहने लगती है कि देखो लेटे, तुमने उस दिन इस लड़के को पैसे नहीं दिए थे जब ये घर पैसे मांगने आया था, इसीलिए गुस्से में आके तुमको मारने के लिए आ गया, लेकिन ये तो खुद ही मर गया। उधर मिट्सी डर के खुद को किचन में बंद कर ली होती है। सब लोग उसे बाहर निकालते हैं। वो बहुत घबराई हुई थी। उसे ऐसा लग रहा था कि वो आदमी उसी का खून करने आया है और वो ज़रूर एक जर्मन है। मिस ब्लैकलॉक कहती हैं कि हाँ, उन्हें ये लड़का याद तो है लेकिन वो नाम नहीं जानती उसका। जब वर्ल्ड वॉर चल रही थी तब ये स्विट्ज़रलैंड में ये दोनों बहनें फंस गई थी। मिस ब्लैकलॉक की एक बहन थी जिनका नाम शार्लेट था। तो ये बताती हैं कि वहाँ पर जो लड़का था रूजी शर्ट्स, इसके पापा के होटल में ये लोग रुकी थी। उस दिन जब ये लोग होटल में खाना खाने गई तब उसने इनको पहचान लिया और बोला कि आप तो मिस ब्लैकलॉक है, मैं आपको पहचान गया हूँ। उसके बाद इनके घर भी आया था। वो कह रहा था कि वह स्विट्ज़रलैंड अपनी माँ को देखने जाना चाहता है, इसके लिए उसे पैसे चाहिए। लेकिन मिस ब्लैकलॉक को ये बहुत ही अजीब सा एक्सप्लेनेशन लगा कि जिसके पापा के पास होटल हो वो पैसे मांगने क्यों आएगा। उन्हें ये लड़का ठीक नहीं लगा और उन्होंने उसे पैसे देने से मना कर दिया। शायद इसी बात का गुस्सा उतारने के लिए वह घर पे मारने आ गया था। शक जाता है कि शायद ये कुछ लूटपाट करने आया हो। इसमें मिस ब्लैकलॉक कहती हैं कि उनके पास कुछ भी ऐसा वैल्यूएबल नहीं है जिसको लूटने के लिए कोई उनके घर में ज़बरदस्ती इस तरह से घुसेगा और वो भी पूरी अनाउंसमेंट करके कि वह मारने के लिए आया है। अब पुलिस इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट होती है। सबका बयान लिया जाता है, लेकिन बयान लेने से बहुत ही कन्फ्यूजन क्रिएट होने लगता है। आखिर वो आदमी आया क्यों था? अगर चोरी करने आया था तो फिर कुछ चुराया क्यों नहीं? मिस ब्लैकलॉक के पास कुछ भी खास नहीं था। रिसेप्शन पे बैठने वाला लड़का ये रूजी शर्ट जो था उसका रिकॉर्ड अच्छा नहीं था। वह स्विट्ज़रलैंड में भी छोटी मोटी चोरियां करता रहता था और यहाँ पर भी वो हेर फेर करता था। उसके पिता का कोई होटल नहीं था, वह पहले एक हॉस्पिटल में काम करता था। अब यहाँ कहानी में एंट्री होती है डिटेक्टिव मिस मार्पल की, जो एक उम्र दराज महिला हैं, लेकिन उनका दिमाग शर्लॉक होम्स की तरह तेज़ चलता है। वो पुलिस को बताती हैं कि हाँ, रूडी शर्ट से उनके साथ भी धोखाधड़ी की थी। उनका बिल सिर्फ सात डॉलर हुआ था जिसे उसने सत्रह डॉलर बनाया था, लेकिन उन्होंने तुरंत उसकी गलती पकड़ ली, उसे बताया और उसके बाद से वो रूडी पे कभी भी भरोसा नहीं कर पाई। मिस मार्पल अब पुलिस के साथ इन्वेस्टिगेशन में हेल्प कर रही हैं। उनका जो केस को देखने का नज़रिया है, लोगों को परखने का नज़रिया है, वो बहुत अलग है। पुलिस की तरफ से इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं इंस्पेक्टर क्रेडॉक। या केस जो लगभग क्लोज्ड समझा जा रहा था वो मिस मार्पल और मिस मिस्टर क्रेडॉक के कहने से दोबारा ओपन होता है और इन्वेस्टिगेशन शुरू होती है। फिर से सबसे पूछताछ शुरू होती है। पूछताछ के दौरान इंस्पेक्टर को लगता है कि हाँ, डोरा जो है वो थोड़ी बेवकूफ़ टाइप की हैं, जो उनकी काम वाली है मिट्सी, वो बार बार अपने बयान बदलती है और वो थोड़ा झूठ भी बोलती है।
अब मालूम पड़ता है इनको, मिस ब्लैकलॉक को, कि उनका एक बेनिफैक्टर रह चुका है। पुलिस को वो बताती हैं कि उनका एक बेनिफैक्टर रह चुका है। जब वो यंग थी तो मिस्टर गॉडलर नाम के एक आदमी थे, बहुत अमीर, उनके यहाँ ये सेक्रेटरी का काम करती थी। लेकिन मिस्टर गॉडलर का बिज़नेस डूबने लगा, कोई भी उनकी मदद नहीं कर रहा था। तब मिस ब्लैकलॉक ने जो भी उनकी सेविंग्स थी वो मिस्टर गॉडलर को दे दी थी उनके बिज़नेस में लिए, उनका बिज़नेस संभल गया और मिस्टर गॉडलर जो थे वो ऋणी हो गए हमेशा के लिए मिस ब्लैकलॉक के। उनकी कोई संतान नहीं थी, उनकी पत्नी थी। उन्होंने ये अपने वसीयत में लिखा कि अगर उनकी पत्नी की मृत्यु मिस ब्लैकलॉक से पहले हो जाती है तो उनकी सारी संपत्ति मिस ब्लैकलॉक को जाएगी। इस पर इंस्पेक्टर क्रैडॉक पूछते हैं, और ऐसा अगर नहीं हुआ तो? अगर ऐसा होता कि मिस ब्लैकलॉक पहले मर जाती तब फिर उनकी संपत्ति मिसेस गॉडलर के बाद किसको मिलती? तब वो बताती हैं कि जो मिस्टर गॉडलर थे इनकी एक बहन थी, उसका नाम सोनिया था। लेकिन क्योंकि सोनिया ने शादी कर ली थी डिमिट्री नाम के एक आदमी से, जिसे मिस्टर गॉडलर बिल्कुल भी पसंद नहीं करते थे, इसीलिए उन्होंने कहा कि वो अपनी बहन को तो प्रॉपर्टी नहीं देंगे, लेकिन हाँ, उनकी बहन के दो जुड़वा बच्चे थे, पिप और एमा। अगर मिस ब्लैकलॉक को कुछ हो जाता है तो पिप और एमा को ये प्रॉपर्टी मिलेगी। यहाँ पे मिस मार्पल और इंस्पेक्टर क्रैडॉक का माथा ठनकता है कि दाल में ज़रूर कुछ काला है। इंस्पेक्टर क्रैडॉक पता करते हैं कि मिसेस गॉडलर की हालत बहुत ख़राब है, वो चंद दिनों की मेहमान है और अगर ऐसे में मिस ब्लैकलॉक की हत्या कर दी जाए तो सारी प्रॉपर्टी मिसेस गॉडलर के मरने के बाद पिप और एमा को मिलेगी। अब ये पिप और एमा कौन थे, सोनिया कहाँ रहती थी, क्या पिप और एमा छुप के इसी गांव में रह रहे थे या फिर मिस ब्लैकलॉक के घर में रह रहे थे? शक जाता है उन कज़न्स पैट्रिक और जूलिया पे, क्योंकि पैट्रिक और जूलिया को बहुत बहुत सालों से मिस ब्लैकलॉक ने नहीं देखा था। सिर्फ उन्हें एक चिट्ठी आई थी अपनी उस जो कज़न की कि मेरे बच्चे तुम्हारे यहाँ रहने आ रहे हैं, और ये दोनों रहने आ गए थे। कोई भी तस्वीर घर में नहीं मिलती है, सब तस्वीर जैसे कहीं हटा दी गई हैं। ना सोनिया की तस्वीर है, ना ही इनके कज़न बचपन में कैसे लगते थे उसकी तस्वीर है। अब पुलिस को बहुत शक है कि ज़रूर पिप और एमा यहीं इस गांव में छुप के रह रहे हैं। हो सकता है सोनिया भी यहाँ भेष बदल के रह रही है, क्योंकि इस गांव में ज़्यादातर लोग वर्ल्ड वॉर टू के बाद आके सेटल हुए हैं, उन्हें पहले से कोई भी नहीं जानता था। जो मिस स्विटनहम है उनके ऊपर शक होता है कि शायद वो सोनिया हो और भेष बदल के यहाँ रह रही हो, और उसकी नज़र भी इनकी प्रॉपर्टी पे हो, और उनका जो बेटा है एडमंड शायद वो पिप हो।
दूसरी चिंता का कारण बनता है वह दरवाज़ा। वह दरवाज़ा जो बंद कर दिया गया था, जिसके आगे टेबल रखा जाता था। इंस्पेक्टर क्रैडॉक देखते हैं कि वह दरवाज़ा हाल में ही खोला गया है, क्योंकि उस दरवाज़े में ऑयल लगा देखते हैं वो कि बहुत ऑयलिंग की गई है। और जब वो उस टेबल को हटवा के वहाँ पर दरवाज़ा खोलते हैं, दरवाज़ा बहुत आराम से खुल जाता है। डोरा बताती है इंस्पेक्टर को कि जिस रात पार्टी थी उस रात वो टेबल यहाँ पे नहीं था। डोरा को ये बात अच्छे से याद थी। इंस्पेक्टर को शक है कि ज़रूर कोई इस हॉल में से ही उस दरवाजे को खोल के बाहर गया और जो वो आदमी आया था मारने के लिए इनको, उसको पीछे से गोली मार के वापस से भाग के उस दरवाजे से हॉल में सब में शामिल हो गया। उधर वो कर्नल बताते हैं, रिपोर्ट लिखवाते हैं कि उनकी बंदूक चोरी हो चुकी है। शायद ये वही गन है जिससे हत्या हुई है रूडी शर्ट्स की। उस कर्नल पे भी पुलिस को शक है, उसकी आइडेंटिटी पे भी ये लोग चेक करवाना चाह रहे हैं कि कहीं वो सच में कर्नल है, इंडिया से आया है या नहीं। दिक्कत की बात यह है कि मिसेस गॉडलर जो है वो बहुत कम दिन की मेहमान हैं। इसी बीच मिस ब्लैकलॉक को मारने का फिर से प्रयास किया जाएगा और पुलिस के पास समय कम है इन्वेस्टिगेशन के लिए। पुलिस यह भी बताती है कि जो रूडी शर्ट्स था, जो यहाँ आया था, वह खुद से नहीं आया, ना ही कुछ चोरी करने के इरादे से आया था। उसे किसी ने पैसे दे के ये सब काम करने को कहा था। जो न्यूज़पेपर जहाँ पे छपी थी ये खबर, वो भी बताते हैं कि हाँ, ये रूडी शर्ट्स को पहचानते हैं कि वही आया था वह खबर छपवाने के लिए। मालूम हो जाता है कि वह बिल्कुल ऐसा प्यादा था जिसको यूज़ करके थ्रो कर दिया गया, उसे पैसे दिए गए और उसी की हत्या कर दी गई। इधर इंस्पेक्टर क्रैडॉक चले जाते हैं स्कॉटलैंड यार्ड मिसेस गॉडलर से मिलने। मिसेस गॉडलर उन्हें बताती हैं कि पिप एमा कहाँ रहते हैं, सोनिया के बारे में भी बताती हैं और बताती हैं कि लेटिसिया जो थी उनसे बहुत फेथफुल थी, बिल्कुल उनकी बहनों जैसी थी। और क्योंकि उसकी एक बहन थी शार्लेट करके, जो ग्वाइटर की प्रॉब्लम से बहुत परेशान थी, तो वो बताती हैं कि उसी का इलाज कराने के लिए लेटिसिया चली गई थी स्विट्ज़रलैंड और उसके बाद शार्लेट की वहीं पे डेथ हो गई। फिर लेटिसिया काम करने कभी दोबारा नहीं आई और इंग्लैंड के एक छोटे से गांव में एक घर खरीद के रहने लगी। इधर मिस मार्पल की मुलाकात होती है डोरा से। डोरा जो बहुत ज़्यादा बोलती है, कई बार भूल भी जाती है, आज वो फिर से लेटी को बार बार लॉटी कह के पुकार रही है। वह बताती है मिस मार्पल को कि उसे पैट्रिक पे शक है और उसे ये भी शक है कि पैट्रिक ने एक ख़ास लैंप को इधर से उधर किया है। उसकी जो फ्रेंड है लेटी, उसके पास दो लैंप है, एक लैंप पे शेफर्ड की फ़ोटो बनी है, दूसरे पे शेफर्डर्स की। डोरा को अच्छे से याद है कि पार्टी वाली रात शेफर्डर्स वाला लैंप बाहर रखा था। पहले वो कैंडल स्टैंड हुआ करता था, बाद में उसमें बिजली का तार लगा के उसे इलेक्ट्रिक लैंप में कन्वर्ट कर दिया गया था। लेकिन जब कत्ल हो चुका था तब देखती है डोरा कि वहाँ पे शेफर्ड वाला लैंप रखा है। उसे पूरा यकीन है कि पैट्रिक ने वो कुछ बदमाशी की है और उस लैंप को वहाँ से हटा दिया है।
मिस मार्पल ये सब बहुत ध्यान से सुन रही थी, वो और प्रश्न करना चाहती थी डोरा से, तभी डोरा अचानक से घबरा जाती है। वह देखती है कि पीछे उसकी दोस्त लेटी यानी मिस ब्लैकलॉक खड़ी हैं और उसे बहुत घूर के देख रही हैं और डोरा से कह रही हैं, क्या बता रही हो तुम डोरा? ये बात सुन के डोरा बहुत घबरा जाती है और अपनी दोस्त के संग वापस घर चली जाती है। मिस मार्पल को इससे ज़्यादा जानकारी नहीं मिल पाती। डोरा कहती है उस समय अपनी सहेली से कि मुझे एस्पिरिन चाहिए, मेरे सर में थोड़ा दर्द हो रहा है। तो मिस ब्लैकलॉक कहती हैं, चलो रास्ते से ही हम लोग एस्पिरिन खरीद लेंगे। अगले दिन डोरा का बर्थडे है। डोरा का बर्थडे बहुत ही धूमधाम से मनाया जाता है। फिर से उस गांव के वो जो मोहल्ले के सब लोग थे वो फिर वहाँ पे आते हैं। मिर्जी खूब अच्छा सा केक बनाती है और सब लोग डोरा के लिए कुछ ना कुछ गिफ्ट लेकर आए थे। डोरा का सर दर्द अभी तक ठीक नहीं हुआ था। शाम को वो कहती है मिस ब्लैकलॉक से कि मैं दो एस्पिरिन की गोली खा के अगर सो जाऊं तो मेरे सर दर्द में काफ़ी आराम मिल जाएगा, लेकिन उसे एस्पिरिन की गोलियां मिल ही नहीं रही थीं। तो मिस ब्लैकलॉक कहती हैं कि तुम मेरे कमरे में जो एस्पिरिन रखी है वो खा के सो जाओ। अगला दिन बहुत ही दुख भरा दिन था, क्योंकि वो जो एस्पिरिन की गोलियां थीं जो मिस ब्लैकलॉक के कमरे में रखी थीं उसमें किसी ने जहर मिला दिया था, जिसको खा के डोरा की मृत्यु हो गई थी। पुलिस अभी एक कत्ल को सॉल्व नहीं कर पाई थी और दूसरी हत्या हो जाती है। अब मिस ब्लैकलॉक की ज़िंदगी पे और ज़्यादा खतरा था, क्योंकि फिर से किसी ने उन्हें मारने का प्रयास किया था। फिर से पुलिस इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट होती है और कन्फ्यूजन स्टार्ट होता है कि अब ये काम आखिर किसने किया, सबसे ज़्यादा फ़ायदा मिस ब्लैकलॉक की मृत्यु से किसको होने वाला था। पुलिस तो अपना इन्वेस्टिगेशन कर ही रही है। इधर मिस ब्लैकलॉक के जो पड़ोसी हैं मिस हिंचक्लिफ और मिस मर्गेट्रॉयड, ये लोग अपने स्तर पे इन्वेस्टिगेट करने की कोशिश करती हैं। इन लोग रिनैक्ट करती हैं फिर से कि क्या क्या हुआ था उस रात में जब पार्टी हुई थी। मिस हिंचक्लिफ कहती हैं मर्गेट्रॉयड से कि सिर्फ तुम हो जो बता सकती हो कि उस रात क्या हुआ था, क्योंकि उस रात तुम दरवाजे के पीछे खड़ी थी और तुम सबको साफ साफ देख सकती थी। हम लोग के चेहरे पे तो टॉर्च की रोशनी थी, हमें कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था। तभी पुलिस स्टेशन से फ़ोन आ जाता है। हिंचक्लिफ जिसका कुत्ता खो गया था वो बताते हैं पुलिस वाले कि आपका कुत्ता मिल चुका है, आके ले लीजिए। मिस हिंचक्लिफ जल्दी से वो कुत्ता लेने के लिए भागने लगती हैं अपनी कार से। तभी पीछे से मर्गेट्रॉयड कहती है वो वहाँ पर नहीं थी, वो वहाँ पर नहीं थी, रुको हिंचक्लिफ रुको, मैं तुम्हें बताना चाहती हूँ, मुझे मालूम पड़ गया कि मर्डरर कौन है। लेकिन हिंचक्लिफ उस समय कार स्टार्ट कर चुकी थी, वो पूरी बात नहीं सुन पाती हैं अपनी दोस्त की और वहाँ से चली जाती हैं। चार बीस का टाइम हो रहा था, बाहर पानी बरसने लगता है। मर्गेट्रॉयड जल्दी से कपड़े उठाने भागती हैं। तभी उनसे कोई मिलने आता है और उससे कहता है कि ये लो तुम्हारा स्कार्फ वापस ले लो। मर्गेट्रॉयड कहती हैं कि आओ तुम अंदर आ जाओ, तुम भीग जाओगी।
तो वो शख्स कहता है मर्गेट्रॉइड से कि क्या ये स्कार्फ मैं तुम्हारे गले में डाल दूँ? वो कहती है, डाल दो। वो स्कार्फ उसे गले में तो धीरे से डाला जाता है, लेकिन धीरे धीरे करके उसकी पकड़ इतनी कस दी जाती है कि मर्गेट्रॉइड का दम घुट जाता है और वो वहीं पर मर जाती हैं। तीसरा कत्ल होने के बाद घर में माहौल और टेंस्ड है और मिस ब्लैकलॉक की ज़िंदगी पे अब खतरा और बढ़ता जा रहा है। तभी घर में तीन चिट्ठियाँ आती हैं। एक चिट्ठी तो साधारण होती है, लेकिन दूसरी चिट्ठी खोलने पे उसकी हैंडराइटिंग बिल्कुल अलग थी, मिस ब्लैकलॉक नहीं पहचानती थी। उस चिट्ठी से ये मालूम पड़ता है कि जो पैट्रिक की बहन जूलिया थी, वो दरअसल जूलिया नहीं थी, वो जूलिया के भेष में एमा वहाँ रह रही थी, सोनिया की लड़की। अब मिस ब्लैकलॉक की हवाइयाँ उड़ने लगती हैं, वो समझ जाती हैं कि ये सब कौन कर रहा था। ये सब कर रही थी एमा, जिससे कि वो प्रॉपर्टी ले सके। लेकिन एमा इस बात को नकार देती है। वो कहती है कि हाँ, उसे पता है प्रॉपर्टी वसीयत वाली बात। वो ये भी बताती है कि उसकी जो मम्मी थी सोनिया, उसके पापा डिमिट्री, वो थोड़े दिनों के बाद ही अलग हो गए थे। उन्होंने डाइवोर्स ले लिया था और एक एक बच्चा दोनों को मिल गया था। वो कभी भी पिप से नहीं मिली, वो नहीं जानती कि पिप कहाँ पर है। लेकिन जब उसे मौका मिला यहाँ पे आने का, क्योंकि ये जो पैट्रिक की बहन जूलिया थी अपनी लाइफ में कुछ करना चाहती थी, लेकिन उसके पेरेंट्स उसे अलाउ नहीं कर रहे थे, इसीलिए उसकी जगह पर एमा यहाँ आ गई थी। एमा सिर्फ मिस ब्लैकलॉक से कुछ पैसे चाहती थी, लेकिन वो उन्हें मारना तो कभी भी नहीं चाहती थी। अब यहाँ पे कहानी का क्लाइमैक्स आ जाता है और मिस मार्पल ने रचा है एक बहुत ही अच्छा सा खेल, जिससे कि कातिल खुद सामने आ जाए। अचानक से मिट्सी जो है, जो कुक है, वो बाहर आती है और वह ज़ोर ज़ोर से कहने लगती है कि जो मिस स्वीटनहम है, उनका जो बेटा है एडमंड, वही पिप है और उसी ने सब कुछ किया है, वही ये सब खेल खेल रहा है और मिस स्वीटनहम जो हैं वही हैं सोनिया। वो सो मिस स्वीटनहम वहाँ पर आई हुई थी। वो कहती हैं कि नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है, वो नहीं जानती कि सोनिया कौन है। एडमंड कहता है कि नहीं, वो पिप नहीं, वो तो पिप नाम पे किसी लड़के को नहीं जानता। इन सब बहस के बीच में अचानक से फिलिपा सामने आती। फिलिपा वही गार्डनर जो विधवा थी, जो अपने बेटे के संग रहती थी, और वो कहती है कि पिप वो है। दरअसल पिप किसी लड़के का नाम नहीं था, दो जुड़वा बहनें थीं ये एमा और फिलिपा। फिलिपा को लोग प्यार से पिप पुकारते थे, इसीलिए वो कहती है कि वो है। अब शक जाता है फिलिपा पे कि शायद वो पिप है, तो दोनों बहनें मिलकर ही मारना चाह रही हैं उसको। तभी मिट्सी कहती है कि मैंने उस रात की होल से सब कुछ देखा था, किसने वो गन चलाई थी।
ये बात कहती है मिट्सी, उधर जो मिस ब्लैकलॉक बैठी हुई थी, वो उन्होंने गले में जो मोतियों का हार पहना हुआ था वो टूट जाता है उनका, जो हमेशा पहन के रहती थी चोकर जैसा, और वो बहुत घबरा जाती हैं कि मेरे मोतियों का हार कैसे टूट गया, पूरे घर में मोतियाँ बिखर जाती हैं। सब लोग सोचते हैं कि नकली मोती के हार के लिए ये इतना क्यों परेशान हो रही हैं। इसी सब बातचीत के बीच में इंस्पेक्टर क्रेडॉक वहाँ आ जाते हैं और सारे लोग को बुलाया जाता है जो भी थे इन्वॉल्व उस पार्टी में, और अब खुलासा होने वाला था कि कातिल कौन है। सब लोग बातें कर रहे थे, फिलिपा से भी पूछताछ की जा रही थी कि उसने इतने दिन तक झूठ क्यों बोला, एक जाल बनाया, उसको फंसाया, लेकिन वो कह रही थी कि ऐसा कुछ भी नहीं है। वो तो सिर्फ ये चाहती थी कि वो शायद अपने आप को अनाथ और बेचारा दिखाए तो मिस ब्लैकलॉक उस वसीयत में से कुछ पैसे उसको दे दें, लेकिन उनको मारने का उसका कोई भी इरादा नहीं था। इतनी ही देर में किचन से कुछ आवाज़ें आने लगती हैं। सारे किचन की तरफ जाते हैं। किचन में मिर्ची जो थी, मीन्स ये कुछ देर पहले की बात है, फाइव मिनट्स पहले की, तो वो बर्तन धो रही थी। तभी मिस ब्लैकलॉक, जिनकी मोती की माला टूट गई थी, जिससे वो बहुत खफा थी, वो अंदर जाती हैं। वो मिर्ची को डांटने लगती हैं कि ठीक से वो बर्तन नहीं धो रही। मिर्ची कहती है कि क्या आप मुझसे नाराज़ नहीं हैं, मैंने जो बाहर कहा? तो वो कहती नहीं, मैं क्यों नाराज़ होंगी। तो कहें कि अगर आप कहिए तो मैं पुलिस इंस्पेक्टर को सब कुछ बता दूं जो मैंने की होल से रात में देखा था। उसका ये कहना था, बस मिस ब्लैकलॉक उसका गर्दन पकड़ लेती हैं पीछे से, और जो सिंक में पानी भरा हुआ था बर्तन धोने के लिए, वो उसमें उसको डुबा डुबा के मारने लगती हैं। मिट्सी बहुत कोशिश करती है चिल्लाने की, लेकिन वो नहीं चिल्ला पा रही थी। तभी किचन में पीछे कबर्ड में से आवाज़ आती है, लौटे लौटे, रुक जाओ, तुम ऐसा नहीं कर सकती हो, तुम्हें मेरी कसम। मिस ब्लैकलॉक बिल्कुल डर जाती हैं। वो डोरा की आवाज़ थी, उनकी प्यारी सहेली डोरा। वो अपने चेहरे पे हाथ रख लेती हैं और कहती हैं, डोरा मुझे ये करना ही पड़ेगा, मैं तुम्हें कभी मारना नहीं चाहती थी, लेकिन मैं मजबूर थी। तभी कबर्ड खुलता है और उसमें से इंस्पेक्टर निकलते हैं एक, और निकलती हैं मिस मार्पल। मिस मार्पल जो थी वो मिमिक्री करने में बहुत माहिर थी। उन्होंने डोरा की आवाज़ बदल के ऐसा बोला था जिससे कि जो कातिल है वो अपना जुर्म कबूल कर ले। जब ये साबित हो जाता है, अब सारे किचन में पहुंचते हैं और ये सब हो रहा था, तो मिस हिंचक्लिफ बहुत तेज़ दौड़ती हैं मिस ब्लैकलॉक की तरफ, जो कि उनकी प्यारी दोस्त मर्गट्रॉइड का खून भी मिस ब्लैकलॉक ने किया था, लेकिन पुलिस उन्हें रोक लेती है। अब ये तो मालूम पड़ गया था कि सारे कत्ल किसने किए थे, लेकिन क्यों किए थे। जब मिस ब्लैकलॉक को सारी प्रॉपर्टी मिलने वाली थी तो फिर उन्हें किस बात का डर था।
इस बात का सारा खुलासा करती हैं मिस मार्पल। मिस मार्पल कहती हैं कि ये दरअसल लेटी नहीं है बल्कि लॉटे है। लॉटे जो कि शार्लेट का शॉर्ट फॉर्म है, उसके अंत के वर्ड्स अगर आप लेंगे नाम पे शार्लेट के तो वो लॉटे ही बनेगा। और डोरा ये राज जानती थी। हुआ यूँ था कि ये जो चार्लेट थी, शार्लेट थी, ये बहुत ही खुश मिजाज लड़की थी, बहुत खूबसूरत, लेकिन इसे गॉइटर हो गया। ये बहुत डिप्रेस्ड रहने लगी और इसके पापा इसके गॉइटर का ठीक इलाज नहीं करा रहे थे। इसके गले का गॉइटर बढ़ता जा रहा था। ये अपने बहन से कांटेक्ट करती है लेटिसिया से, जो उस समय मिसेस गॉडलर और मिस्टर गॉडलर की कंपनी में काम करती थी। लेटिसिया जो उस समय यंग थी, उस समय वर्ल्ड वॉर टू लगभग ख़त्म होने वाली थी या चल रही थी, एंडिंग में थी, तो ये स्विट्ज़रलैंड चली जाती है लेके अपनी बहन शार्लेट को। वहाँ पे इसके गॉइटर का इलाज होता है, जो कि स्विट्ज़रलैंड में सबसे अच्छे डॉक्टर्स थे जो ये कर सकते थे इलाज। इलाज तो हो जाता है, लेकिन एक मार्क रह जाता है गले पे ऑपरेशन का। इसीलिए जो शार्लेट थी हमेशा गले में मोतियों की माला पहने रहती थी, वो निशान छुपाने के लिए। वहाँ पर दुर्भाग्यवश लेटिसिया को हो जाता है निमोनिया और ये स्विट्ज़रलैंड में ही मर जाती है। लेटिसिया ने अपनी बहन शार्लेट को सब कुछ बताया था कि कैसे मिसेस गॉडलर की मृत्यु के बाद उसे एक बहुत अच्छा घर मिलेगा, प्रॉपर्टी मिलेगी, पैसा मिलेगा, फिर इनकी ज़िंदगी बहुत आराम से बीतेगी। अब शार्लेट सोचती है कि वो तो सारे उसके जो अरमान थे, सपने थे कि अपनी बहन के संग एक अच्छी ज़िंदगी जिएगी, वो ख़त्म हो गई। लेकिन फिर उसे एक आइडिया आता है कि अगर वो किसी को बताए ही ना कि वो शार्लेट है, वो एक गुमनाम जगह जाके रहने लगे और लेटिसिया बन के, तो उसे सारी प्रॉपर्टी मिसेस गॉडलर की मिल सकती है। हालांकि तरीका गलत था, लेकिन पैसे की लालच इंसान से सब कुछ कराती है। इंग्लैंड के छोटे से गांव में शार्लेट एक गांव घर खरीदती है, ज़्यादा किसी से मिलती जुलती नहीं थी और वहीं वो रहने रहती है लेटिसिया बन के। लेकिन इसके संग एक चीज़ होती है कि डोरा जब इससे मिलने आ जाती है, डोरा उसे चिट्ठी लिखती है अपनी फ्रेंड लेटिसिया को। जब शार्लेट उसे मिलने जाती है तो डोरा बहुत ही आश्चर्यचकित हो जाती है कि चिट्ठी तो उसने लेटिसिया को लिखी थी, लेकिन मिलने शार्लेट आ गई, क्योंकि ये बचपन से ही दोनों बहनों को जानती थी। अब शार्लेट डोरा को अपने कॉन्फिडेंस में लेती है। डोरा बहुत परेशान थी, उसके पास पैसे नहीं थे। वह डोरा को आश्वासन देती है कि वो उसे हेल्प करेगी और डोरा मान जाती है, कहती है ठीक है मैं तुम्हें लेटिसिया कह के ही पुकारूंगी, लेकिन कभी-कभी डोरा उसे लौटे कह के भी पुकार देती थी, जिससे कि शार्लेट बहुत परेशान हो जाती थी। अब वहाँ पर इसे कज़न भी आ जाते हैं रहने के लिए, पैट्रिक और जूलिया। सोचती है मिस ब्लैकलॉक कि आने दो, ये बच्चे हैं, अच्छा है बुढ़ापे का सहारा रहेंगे, ये लोग यहाँ रहेंगे तो घर गुलजार रहेगा। सारी फ़ोटोग्राफ्स इसने हटा दी होती हैं शार्लेट ने पुरानी एल्बम्स में से, जिससे कभी कोई शक ना कर पाए। लेकिन धीमे धीमे डोरा काफ़ी कुछ बोलने लगी थी, कई बार सबके सामने में भी उसे लौटे कह देती थी, जिससे वो चुप कराती थी।
सबसे बड़ी मुसीबत आती है जब ये रूडी शर्ट्स जो है ये मिल जाता है एक दिन होटल के रिसेप्शन पे शार्लेट को, और वो उसे पहचान जाता है क्योंकि जिस हॉस्पिटल में शार्लेट का ग्वाइटर का ऑपरेशन हुआ था ये वहाँ पे अटेंडेंट था और ये खूब अच्छे से शार्लेट को पहचानता था। वो शार्लेट से कहता है कि वो तो उसको जानता है और पैसे की मदद लेने के लिए घर भी आता है। ये समझ जाती है कि ये लड़का बहुत ज़्यादा खतरा हो सकता है, अगर इसका राज खुल गया तो मिसेस गॉडलर से मिलने वाली प्रॉपर्टी इसे नहीं मिलेगी। इसीलिए वह उसे फंसाती है, पैसे की लालच में घर बुलाती है और कहती है कि ये सिर्फ एक गेम है मज़ेदार, तुम भी एंजॉय करोगे। जब साढ़े छः बजे सब आ गए थे तब वो जो लैम्प था जिस पे शेफर्डस बनी हुई थी उसका तार इसने पहले से ही काट दिया था। उस पर ये पानी गिरा देती है जिससे शॉर्ट सर्किट हो जाता है, लाइट चली जाती है। वो दरवाज़ा जो हमेशा बंद रहता था जिसमें ऑयलिंग की गई थी, वो दरवाज़ा ये खोल के बाहर जाती है और रूडी शर्ट्स को ये ग्लव्स देती है, मास्क देती है, टॉर्च देती है। रूडी शर्ट्स उधर अंदर घुसता है, ये पीछे से आके शूट कर देती है उसको, दरवाज़ा खोल के अंदर आती है और नेल कटर से अपना कान काट लेती है। इसके कान से तेज़ खून बहने लगता है। सबको लगता है कि गोली से छू के निकल गई और सब लोग इसको मारने आए थे, लेकिन सबको ये बेवकूफ़ बनाती है। प्लान सक्सेसफुल हो गया था, लेकिन डोरा अब बहुत कुछ सबके सामने में बोलने लगती है। ये लैम्प जो था, जो शेफर्डर्स और शेफर्ड वाला कन्फ्यूजन हुआ था, वो लैम्प भी मिस ब्लैकलॉक ने रात में ही चेंज कर दिया था, जो कि उस लैम्प को शॉर्ट सर्किट कर दिया गया था। सबको शक हो जाता जो कि लैम्प के पास सब ने इसको खड़े देख लिया था। डोरा जब मिस मार्पल को ये सब बातें बता रही थी तो ये समझ जाती है कि अब डोरा खतरनाक है। वो उसकी एस्पिरिन की बॉटल छुपा देती है और जहर मिली एस्पिरिन खिला के उसे मार देती है। मिस मार्गरेट ने भी ये बात रिकॉग्नाइज़ कर ली थी कि सब तो खड़े थे लेकिन मिस ब्लैकलॉक वहाँ पे रूम में उस समय नहीं थी, इसीलिए उन्हें भी मारना पड़ता है। इस तरह से ये केस सॉल्व हो जाता है। कहानी बहुत ही इंटरेस्टिंग थी, आखिरी पन्ने तक जैसे agatha क्रिस्टी की होती है। कहानी का एक्सप्लेनेशन अगर आपको अच्छा लगा तो इसे लाइक ज़रूर करें, अपना कमेंट ज़रूर करें और किसी भी कहानी का एक्सप्लेनेशन अगर आप सुनना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में लिखें, मैं ज़रूर कोशिश करूँगी। Thanks for listening, bye for now.